असलावलेकूम और रहमतुल्लाहिए वरकातूँ प्यारे बच्चों हमने अपनी क्लास में अब तर A, B और C तक के ही लेटर सीखे हैं आज हम अपनी क्लास में C के बाद का लेटर सीखेंगे तो बच्चों C के बाद कौन सा लेटर आता है? लेटर आता है D तो बच्चो आज हम पढ़ोंगे D के बाल को आज हम की गिलास में आपको D लिखना सिखा हैं तो D लिखने के लिए समसे पहले 1 लमभी से लाएं की जिएंगे कैसे बच्छों कैसे कि हमें क्या करना है एक लाइट सेथी उपर से नीचे और फिर उपर से एक रोंग साइसे बनाते है नीचे लागा मिलाते हैं तो यह क्या बन जाएगा बच्छों D बिल्कुल साही एक बार फिर देंगे ऐसे करना है तो यह हो जाएगा बच्छों हमारे किता हमें भी दिया गया है डी लिखने का तरीका एरो से बताया गया है कैसे तरह से लिखना है कब उपर नीचे लाइट दानी है तो हमने आपको लिखकर भी बता दिया है कि एक तीनी लाइन उपर से नीचे कीज़े उसके बाद एक बोसा मिला दिया तो यह हो जाएगा D और D for क्या होता है? D for door Door तो सबके घर में हैं दर्वाजे तो यह door होता है हमारे letter D से तो बच्चों अब हमने कितने letter सीख लिए हमारे साथ पढ़ें आप लोगी A, B, C and आज हमने पढ़ा letter D खीके बच्चों एक बार फिर देख लें किस तरह इसे लिखा जाता है एक सीधी लाइन ऐसे फिर एक बोल सा बनाते हुए लाद नीचे हट मिला दिये तो यह हो जाएगा हमारा letter D ठीक है बच्चों आप लोग लिखना सीखें और घर पर पढ़ें भी फिर मिलते हैं अगली ग्लास में एक नए letter के साथ असलाम लेकूम और रहुतुल्लाहि मरकातू